गुडीवनिंग बच्चो तीन मुल के लेक्चर आपको मुल बन सकते गाशी लेक्चर आपको पढ़ाई जाज़ा है अदमा πोर्स लेक्चर आपके दीद यार करवाऊ मुझे होप है कि जो लच्छर मैंने पहले तीन आपने पढ़ाई वो आपने पढ़ लिए होगी, उनके नोट्स भी बना लिए होगी ओसकता है कुछ बच्चे नहीं भी बना पाए हैं बच्चों मैं सभी से कह रहा हूँ कि इस समय बहुत किम्ती है साइस के स्टुडेंट के लिए इस समय दुवारा जिन्दगी पे नहीं आप और हम लोग जो परियास यहां से कर रहे हैं उस परियास का मतलब भी क्यों यही है कि आप लोग अपने घरों में रहेकर सेफ रहेकर अपने पढ़ाई को सुचार गूरूप से जरे रहे हैं मोल कॉंसेट बोल बेसिक ट्रम है नीम है इक प्रेशिक अनुस्ट्री आप लोग सारे जिनोंने नहीं भी बढ़ा हो वो दुवारा से लेक्शर वारन टू थ्री देख लें और यह लेक्शर फोर मैं आज आप सुदूर कर रहा हूं स्टार्ट करते हैं बचो आज गार तो टूपिक होगा वह होगा लिमीटिंग एंड एक्सेस देट इस सबसे पहले यह डिफाइन करें कि लिमीटिंग और एक्सेस डिएजेंट होता कि है तो इसी मैं डिफाइन करूँ एक्षिन लिया है एक प्लस बी करनावर्स इंटू प इन दोनों रियक Esp till के बिलने से प्लस बंद चाले यह रुगह डोटन अब बनता गया बनता गया एक एसी स्टेज हो ज़ा तो जो रीक्स रीक्शन के अंदर रिएक्शन के ấm में कम्प्लेटली construct को हम कहते है लिमिटिंग ब्लिएंट और जो रीक्टम neo reaction और बनना बंद हो जाए उसके बार भी कुछ अमान्ट में बचा राहे यए? उसकोज को आम कहते है? एक्सेश रियेटेन्ट मैं लिख रहाँ मोत सो लिमीटिंग रियेजेट्ट wife कि ले उठेट्ट ले मिटिंग रियेजेन्ट देर केंद वेचलीप्टेत वेट। गैस안 एपूंदेंटική लिवेSi nett eking the during the reaction वो reactant जो reaction के दोरह complete लूप से consume हो जाए completely consume हो जाए खतम हो जाए उस reactant को हम कहते हैं limiting agent हमसे कुछा गया access reagent क्या है तो limiting reagent दूसरा आमसे पुछा गया access reagent क्या है access reagent the reactant which remains unreacted unreacted after the completion of completion of the reaction the reaction the reaction which remains unreacted after the completion of the reaction reaction complete हो जाए उसके बाद भी दो reactant unreacted रह जाए that is known as access के दो टरम्स है first is limiting and second is access limiting the reactant which gets completely consumed access the reactant which remains unreacted after the completion of the reaction अब बचो product तब तक ही बनता है जब तक की दोनों reactant बचे होते हैं एक भी reactant यदी खतम हुआ जिसको अमने limiting का तो वो खतम होते के साथ product का बनना बंद हो जाता है it means limiting reagent limiting reagent reagent decides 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 the amount of product form प्रोडेक्ट हमें फोम्ड limiting reagent हमें से decide करता है कि जो product बढ़ेगा वो कितनी amount के अदर बढ़ेगा यह बात हमें से limiting reagent रिशाइड करता है इस चीजों को हमें क्योस्टन से समझते हैं रुचों इनी चीजों को हम limiting or access reagent को हम question से समय लेक्षिस करते हैं question इसी phone में आते हैं this phone में मैं आपको परवाना चाहता है हम पहला question यह लेके चले तो पहला question हमें दिया question number one first question हमें दिया और उस first question में हमें का three gram of x2 three gram of x2 reacts with reacts with twenty-nine gram of O2 to irradi water first part उछा which is limiting reagent which is limiting which is limiting reagent यानी lr कहते है calculate the maximum amount of maximum amount of H2O that can be found can be found और बच्चो इस question दा third part पुछा हम से calculate the like the amount of amount of one of the reactant which remains unreacted which remains unreacted which remains unreacted which remains unreacted balance reaction H2 plus O2 gives H2 hydrogen 2 O2 2 oxygen 2 2 2 2 2 2 2 2 3 4 4 5 5 6 स्टाइचमैट्री नऑ मोर्स के ठणियार मेर मैं रहुं टू मोर्स store मेरे ज्ठियो मेरी, इन ट्रुम सोब मोल Colin bi ट्रुम मेरे स्टाइचमैट्री मिल सिस्टाइच मी डू लिहूं, है 1 m off or 2 2 of 2 m off H2O कि अब सबसे पहला उम्हें लिदी रिएंजिन है तो सबसे पहला काम हमारा यहीं है कि हम मोल की ट्रम में अम्हें लिखें ही उसके बाद किस ट्रम में लिखें तो रखेगा अपने गिवन कंडिशन सोग और ट्यूस यांदर मास देड़क में तो हम इस ट्राइचामेट्री को मोर्गी ट्रम से मास की बदलतें कि किसी का वें वो उसके ग्राम मोल्यकुलर मास की बरावर होता है दो मोल है मैंने उसकी मिकाल जितने आगे उसको लगदर टू इंटू वन मोल का मास इडरेजन का एक्सवेट तो टू इंटू ग्रांगो एक्सवेट रिक्वाइड वन मोल है और टू के वन मोल का मास 32 ग्राम और टू ओ ओ फोर्टू तू फोर्म टू इंटू वाट विएटीं ग्राम ओ एक्सवेट शोल ना परेंच चीजों को उस दिन भी बताया था पर आपको यारा आपस में कैसल आउट हो जेंग अब बच्वों हमें पहला पार का रहा ह है लिमीटी विचित लिमीटी विए लिमीटी रेल इकाला है वन में यह पताह है चेंच के अंदर से ही होता है इसका मजलब मैंने यहां से स्को देखा तू क्योंगी इस में से निए इसायन करना है तो मैं यहां जाँ असको यागने रिखाव दिश्ट्स 4g राम थे रिख्ट रावट 4g राम 2 2 2 2 x पार्ट कर राम 2 x 2 g राम H2 रावट 32 g राम 4 2 32 g राम 4 2 1 gram required 32 upon 2 into 2 gram of O2 और बच्छा प्रक्षण में कितने gram है O2 ? 3 gram sorry X2 कितने gram है ? 3 gram X2 था तो इसका मैल जब 3 gram of X2 required 32 upon 2 into 2 into 3 यादि 3 ग्राम एक्स्टू जो है वो कम्प्लीट रूप से रेक्ट कर जायेगी 24 ग्राम और टू के साथ बचो लेकिन द्यास देहें इस चीज़ को समझाओ मुझे जरूत है 24 ग्राम और मेरे पास 35 रुपए इसका मतलब मेरे पास 5 रुपए फालतो बचेंगे 24 ग्राम और टू रिक्वाइड है अवेलेबल टू 29 ग्राम है इसका मतलब ऑक्सीजन जो है वो रियक्शन के अंदर कुछ ना कुछ ऑक्सीजन एक्सेस में रहेगी अन्रेक्टिड रहेगी तो यहां से मैं कह सकता हूं और टू इस एक्स रीजन और टू इज एक्सस रीजन जब ओट आख्सेस देट हो गया टू जब एक्सेस देट हो गया तो निश्ची त रूप से एच टू इज लिमीटिंगी एच जो होगा वो लिमीतिंगी ज्यांस देख रूश्य है अब ने का कि ओटू एक्सेस रिएजेंट है क्योंकि जरूब थी 24 ग्राम की और हमारे पास था 29 ग्राम एक्सेस रिएजेंट है अब इस क्वेशन का थर्ड पाट इसी क्वेशन थर्ड पाट कल्कुलेट आमाउंट ओफ बनों का रियक्ट्रेंट इसी क्वेशन का सब्सक्राइब और हमारे पास है इसी क्योंस्तिंट का सब्सक्राइब ओरहें जब सब्सक्राइब करुंग क्यों के ने ने निंट्र परेंच परकुलेट की फोर्मेशन डिपंड करती है लिमिटी मेंस अबस्ट्राइब मैं यहां से बच्छो कह सकता हूं 2 gram 4 gram of 4 gram 2 into 2 gram of H2 forms product 2 into 18 gram मैंने इस बात उठा लिया second part के लिए मैंने got 2 into 2 gram of H2 forms 2 into 18 gram of H2 1 gram will forms 2 into 18 upon 2 into 2 9 और बच्छो कितना अच्छो था 3 gram 3 gram of H2 forms 3 into 9 that is equal to 27 gram इस क्योशन के सारे पार्ट सोल होगे बच्छो फेस्ट पार्ट था अमारे पास इस क्योशन में फेस्ट पार्ट अमारे पास था कि identify the limiting region अमने limiting region identify कर दिया और limiting region is H2 second part हमारे पास था maximum amount of H2 अच्छो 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 फेस्ट क्योशन था 2-3-4 क्योशन तर पर होगे तो यह समझ में करता प conclusUS बातो था इस से साथ पर था कि अगश्ण के औरी आन्य था मैं मैं एबस को अइस टानीक्स अमारे पास आइस अच्छा को सदे अ अच्छा है कुछन है, in a reaction, in a reaction, a plus b2 gives a b2, identify, identify the limiting reagent, if any, in the following reaction mixtures, reaction mixtures, following reaction mixtures, first part है, 300 atoms of a, atoms of a, plus 200 molecules of, molecules of b2, second part है, 2 mol of a, plus 3 mol of b2, third part है, 100 atoms of a, 100 atoms of a, plus 100 molecules of b2, question है, in a reaction, a plus b2 gives a b2, identify the limiting reagent, if any, in the following reaction mixtures, पहला case के अदिया है, 300 atoms of a, plus 200 molecules of b2, यदि आप क्योंसर को देखें दोड़ा सर, ताब यह कहता होगे सर, इसके अंदर a atom, atomic state के अंदर है, single atom, और b2 molecule के अंदर है, यदि मैं strichometry देखूं, यदि मैं strichometry देखूं, बच्छो, strichometry, तो strichometry के अंदर, यदि मैं ratio देखूं, तो ratio है, 1 is to 1 की, ratio a is to b2 की जो ratio है, that is, 1 is to 1, वो हर्थ ratio 1 is to 1 है, बहुत आसान सा तरीका होगा, यदि सब्सक्रोंसर को बने का, सबसे आसान सा तरीका ही है, कि जो भी आपको देरक्षा है, atom is to molecule का ratio 1 is to 1 आया है, 3 atom of a, 2 atom molecules of b2, कुछ भी नहीं दरना, बहुत बड़ी बड़ी चीज़ सिखा दे, लोग कि ये बना दो बना, कुछ नहीं करना है, सब्सक्रोंसर में, आपको बड़ा सासा तरीका है होगा होगा है, दोनों में से जो छोटा है, या तो जिसके atom छोटे है, या molecule छोटे है, उस ये आपके पास 1.5, हमारे पास रेश्यो आने चीए थी 1.2 की, लेकिन रेश्यो जली 1.2 की आती, तो दोनों रियक्तेंट्स जो हैं, वो साथ साथ रियक्त करते हैं, और पूरा का पूरा रियक्सन एक साथ खतम होता, दोनों में से कोई भी अन्रेक्त नहीं रहता, लेकिन यह या पर रेश्यो आई वन पॉरां फाईंट्ट ईसट वरेख की यह तो अपनी जगह से ही वरत लेकिनियो 1.5 के है पास 2 है वो यह कम होगा तो लिमिटई रियंट होगें यह आपर। यहां बैड-डेड ऐस बीक्स बूचलेंट्टिंट्टू एक्सेस बिजन्ट तो डै को डिवाइट कर दो यह क्या आगया अच्छा आपके पास 1 इस तू 1.5 इस पार यह तो वह लेकिन यह क्या आगया 1.5 बार ज्याद आगया इसका मतलब यह क्या हो गया पास 2.5 इस तू 1.5 और वन इस तू 1 की रेशयो ही हमेचिये दोनों रियक्टेंट ए और विट्रू साथ साथ रियक्ट करेंगे दोनों एक साथ खतम हो जाएंगी जाएंगी यहां से नहीं कि इस केस में कोई भी लिमिटिंग नी बड़े था नो निलिपिंग लिए नो वल इस लिमिटिंग लिए कि समझ जागे हो चलो जागे देखें खड़ किसन देखें किसन नमर थार्ड है लिम्लों किसे नमर थρ्ड देखें रच면 Connie Venafone milk Wednesday agree एक्राइन डिए निए जागे पावः यंठीग ट्व़फ इसर में ऊचрафश ग्राफन तव निलिए आजंग लिए ड्रेखें निलिएस तव ev2 फों नहरत न्रुख प्रेस्ट पाट, इडेन्टीफाई दा लिमिटिंग विएजेंट, सेगेंड पाट है, कल्कुलेट दा अमाउंट ओफ एनस्थी फोंड, और बच्छो थर्ड पाट है, इडेन्टीफाई, कल्कुलेट दा अमाउंट ओफ एकसष्रेजेंट, अध्स़ु गरों। मैं इस सारी क्योशन को सब्सक्राइब तो सबसे पहले क्योशन इस पार क्योशन पढ़ें सबसे पहले आप क्योशन थाफ के पास इस केस में क्योशन है 2 x 10 to power 3 gram of N2 reacts with 1 x 10 to power 3 gram of H2 to form to form N3 identify the limiting region calculate the amount of N3 formed and third part calculate the amount of excess region remaining in concrete जब यह इसा क्योशन आता है सबसे आसन ठीक है कि आप सबसे पहले balanced reaction रेक्शन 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 के बीच में N2 plus H2 gives N3 9.9.2 बच्चो यहां 1 है 2 से multiply जाती है 6 होगे 3 से multiply जाती है यह आपके पास balance equation आप अब यह दिये balanced equation है तो मैं इस equation के बच्चो balance equation निये है तो मैं यहां से mole की ट्रम में किस्तों से balance इस लिखनी है यहां से में लिखने है कुछ भी यहां से मैं लिखंगे कुछ में दीज मांदी रिक्वाइड त्री मोल्ड ए च्टू न्दी एनेस निइस अब क्यूष्चन है नहीं कि क्योश्वल के अंदर जो कॉइंट की दिरखी है वो मास की प्रम में दिरखी है इसका मतलब हमीं सुनिक सी तरूशे मास की प्रम में बदलेंगे तो मोल का हमारे पास बहुत बेसिक को शत्रफार में लिए इसको मासमें मोल इसलीी युटलो मास में मोल कैली मैं इसको लिखा 28 ग्राम ओफ N2 required 3 into जो भी आगे को अब से उसको आगे रिखले इन्टू 1 mol कमास 3 into 2 gram of H2 2 form 2 form 1 mol of N2 required 3 mol of H2 2 form 2 mol of N2 2 mol of N2 of N2 2 form 2 into 1 mol एक पहला है कि रिमीटिग इसे पार्ट पासे कर ने से कल लुमेकर रि Blind स्क्राइब स्कुमाने पार्ट इसके summary ट consumed हिऊंटिर प्रक्रा उप्रेस केبة करें लुसारी करें H2, 1 gram required 3 into 2 upon 28 grams, और बच्चों, गीवन कितना है, गीवन एंट कितना है, 2 into 10 to power 3 gram, 2 into 10 to power 3 gram, and 2 required, 3 into 2 upon 28 into, 2 into 3, 2 into 3, 2 into 3, 28 and 4, ये 7, 3 by 7 into 10 to power 3, 3 by 7 into 10 to power 3, that is, इसको इसमा इसको, 0.4 into 10 to power 3, के आसको चलिया, यदि ये 0.4 into 10 to power 3, के आसको चलिया, यदि ये 0.4 into 10 to power 30, ये मार रश्रीक से करें इसको, तो 3, 3 से 7 से करें, तो 0.0 का 4, 28, और ये 2, ये 2, 0.4 के आसको चलिया, 0.4 into 10 to power 3, अब बच्चों, ध्यान से देखें एक बाद, कि हमें required x2 कितना है, 0.4 into 10 to power 3, लेकिन गीवन x2 कितना है, but, गीवन x2 ये आपके पास आ गया, यहां से आप लिख सत्ते हो, but, गीवन x2, गीवन x2, is 1 into 10 to power 3, हमें जरुख थी, मैं यहां से देखें, 0.4 into 10 to power 3 ग्राम x2 जरुख थी, लेकिन गीवन कितना है, 1 into 10 to power 3, it means, जरुख थी कम की, 40 पैसों जरुख थी, और हमें होरे पास अवेलेबल कितना है, एक रुपिया है, इसका अलव फालतु बचेगा, जिदी फालतु बचेगा, तो फालतु बचेगा, तो यह क्या हो गया, आपके पास, हसी होग से अचन्छेंट पूरा बचेगा, हसी ही होगा है, इसका भी सब्सक्राइiblन पैसावी के पास, second part जो किया आप नहीं, second part के अंदर बचो आपके पास क्या है, second part में, third part में, third part के अंदर, first part हो गया, first part में limiting reagent is N2, excess reagent is H2, third part, excess reagent remaining unreacted, remaining unreacted, unreacted, कितना रहेगा भाई, जीवन कितना धा, 1 into 10 to the power 3, यानि की, 1000, required थिकना था भाई, required, required था 0.4 into 10 to the power 3, यानि की, आपके पास 400, 400, बचेगा कितना भाई, बचेगा कितना, unreacted कितना रहेगा भाई, unreacted, unreacted रहेगा आपके पास 600, 600, unreacted रहेगा, आपके पास बचो, अगला क्योशन आता है, second part रहेगे, इसका, calculate the amount of NST, LST की amount निकालनी है, जो बच गई, LST के दिए amount निकालनी है, जो बच गई, तो उसके लिए देखो, कहले है, हमें पता है, कि amount of product, amount of product is decided by, थर्ड़ पाट, amount of product is decided by, decided by, decided by, limiting gradient, और limiting gradient को है, N2, तो बच्चों मैं यहाँ से N2 limiting gradient है, 28 gram, और यह आपके पास कितना दे रहे, 2 into 17 gram NST, तो मैं लिख सकता हूँ, 30 gram, विलकोंस, 2 into 17, upon 28, into 2 into 10 to power 3, बोलो चो, 4, 7, 7, कितना आगया, 17 upon 7 into 10 to power 3, 2.4 into 10 to power 3 gram, देखो, ज्यांसे देखो, क्लियर सबीकों, एक क्योंस मैं आपको होंगर के लिए दे रहा हूं, आपको करना है, उसको सोल करने के बाद, मेरे पास उसके solution बेजना है, पीछे वाले क्योशन में मैंने स्टाइचामेट्री का क्योशन आपको दिया था इको उम्रत के लिए करने के बाद में इंडियूजर नंबर भी आपको वार्ट सब्सक्राइब वह भी बहुत कम बच्चों ने बेजा था इसमें बोग करते हैं कि यह सारे बच्चे बेजेगी मैं क्योशन और देरा आपको करने के लिए और क्योशन है बच्चों लिमिटिंग रिडियर काई क्योशन है 25 ग्राम ओफ एसोटू एड़ शिक्स ग्राम ओफ और टू रिएक्स अपोर्डिंग टू दा रिएक्सन अपोर्डिंग तो रिएक्सन टू एसोटू पलस ओटू गिप्स टू एसोटू करना क्या है आपको आपको फ्रेस्ट पार्ट है आइडेंटिवाइ करना है लिमिटिंग रिडियर को दूसरा पार्ट है कल्कुलेट आमाउंट ओफ एसो थी फोंग और टीश्रा पार्ट है कल्कुलेट आमाउंट ओफ एक्सस डिएक्स डिएंट रिमिडिंग अंदिप्टिटू यह क्योशन जिजोवी बच्छा रिच्चर देखे जिसको भी समझ में आजाए याँ करने के बात इसको मेरे पास सोलिशन में परसनल नमर पर वाट्सव अपना नाम लिखकर फ्लास लिखकर मेरे पास बेजना है बचो निमिटिंग और एक्सस डिएंग का क्योशन मैंने आपको इक्ससाइज द्रवाई है कि आपको पढ़ना है देखना है रिक्सर को उसके बावजू और स्कूली सिस्टम के लिए तो हम और भी लंबा लग रहता तो आप लोगों को बहुत तक हो सकता है किसी मोड से प्राइब करने पर तो सभी से रिक्वेस्ट कर रहा है सभी से अपीर कर रहा हूं आप में से बहुत से स्टुएंट्स जो है वो जानते भी होंगे मुझे औ सब्सक्राइब करते होंगे फाउंडेशन बैचों में उनसे भी पूछे हमारा एक ही एम रहा है और वह एम यही है कि मैनत की बिना पुछ गर्जित नहीं क्या रहा सकता कि सभी बच्चे मैनत करते रहें सभी लगे रहें दूसरी बार यदि यह लेक्चर आपको सभी आते ह है है लिए तो सभी बच्चों के पास जितने भी स्टुडेंट्स जो भी आप एगाम में मोले में जो भी आपके सहर में रहते हैं जिनसे विए आप जानते हो सभी के पास बेजें चैजिए स्कोल का हो कोई चीज चीज है इसको जितना फैलाओगी तनी बड़ पिसनी जाती है उसको जितना हो कि उतना पहलाना चीजिए ना जाने आपकी की वी कतर से कौन पच्छा पड़ जाए और वो इस देश के रिए अगले लेक्टर में फिर मिलेंगी तक दो बाइब